यूसेटी इंडिया यूसेट वहां थे हुकम थो कोई हेलिकोप्टर से हवाई निरिक्षण करें वो तो मैं समझ सकता हूं साब वो कारकम बदल करके साउट में किस राजी में गए तो मुझे आद ने रहा और बोले हम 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 हवाई यहां से उपर थे देख लेंगे मैं सूरत पहुंचा हुआ था वो आने वाले थे मैं जानता हूँ आखिर में क्या हुआ होगा तो आप कल्पना कर सकते हैं साब प्राकुति का अपदाबें भी मैंने ऐसी मुसीबतों को जेला है लेकिन उसके बावजुद्ध उस समय भी मेरा मंतर था आज भी मेरा मंतर है कि देश के विकास के लिए राज्य का विकास भारत के विकास के लिए गुज्राव करें और हम सबकों इसी रास्ते पर चलना चाहेंगे हम राज्यों का विकास से ही रास्त्र का विकास कर पाएंगे इस पे कोई कोई विवाद नहीं हो सकता है कोई विवाद नहीं हो सकता है और मैं आपको विश्वास देता हूँ सभापती जी राज जगर एक कदम चलता है तो दो कदम चलने की ताकट देने के बारा है कोपरेटिव फैडरलिजम क्या होता है और मैंने तो हमेशा कहा है कॉम्पिटिटिव कोपरेटिव फैडरलिजम आज देश को जरूरत है कॉम्पिटिटिव कोपरेटिव फैडरलिजम हमारे राज्यों के बीच में तंदुरस परदा हो ताकि हम तेजी से देश में आगे बढ एक सकारात्पक सोच के साथ हमको चलने की जरूत है और मैं ये राज्य में था तब भी इससी विचारों को ले करके काम करता था इसलिए चुपचाप सहता भी था फादर निये सभावती जी कोवीड एक उधारन है इतना बड़ा संकट आया दुनिया का ऐसे संकट के समय राज्य के मुख्य मंत्रियों के साथ बीस बैठे के की उस कालखन में एक एक बात का विचार कुमस करके साथे करके और सभी राज्यों का सहयोग एक टीम बिन करके केंद्रो और राज्य ने काम किया दुनिया जिस मुसीबत को जेल नहीं पाई हम सबने मिल करके किसी एक को क्रेडिट मैं कभी नहीं दूँगा सबने मिल करके इस देश को घचाने के लिए जो हो सब्राइब राज्यों को भी उसकी क्रेडिट लेने का पुरा अधिकार है इस सोच में हमने काम किया अधर इस सभापते जी जीट विंटी का आयोजन है हम दिल्ली में कर सकते हैं हम दिल्ली में बड़े-बड़े नेताओं के बीच लहे करके सब कुछ क्या नहीं कर पहले हुआ है हमने ऐसा नहीं किया हमने जीट विंटी का पुरा यर्ष राज्यों को दिल्ली में एक मिटिक की तो सो एक एक राज्य को एक्सपोजर मिले दुनिया में ये गल्ती से नहीं हुआ योजना के तरीके से हुआ है मेरे लिए किसकी सरकार है इसके अधर्वन में देश नहीं चलाता हुआ हम सब मिलकर के देश आगे बढ़ाना चाहते हैं इस भूमिका से काम किया है आज विदेश की महमान आते थे तो मेरे आने के बाद आ रहे था थोड़ा है पहले भी आते थे आज विदेश की महमान आते हैं तो मेरा आग्रह रहता है कि आपको एक दिन किसी राज्य में जाना चाहिए मैं उनको लेती है कि जाता हूं राज्यों में ताकि उनको पता चले कि मेरा देश शानल दिल्ली नहीं है मेरा देश चिन्नी में भी है मेरा देश बैंगलूरू में भी है मेरा देश हाइदरबाद में भी है मेरा देश पूरी में भी है भूमलेसवर में भी है मेरा देश कल इसके तराजू पर नहीं तोलते हैं एक एक इमांदारी से इस देश के भविश्य के लिए पूरे विश्व मेरे भारत को जाने इसके लिए हम प्रयास करते हैं और मैं अभी भी अभी जन्वरी को इतना बड़ा काम रहते हैं सबको मानू मैं उसके बाद मी मैं 25 तारी को फ्रांस के राजपती को राजिस्तान की गलियों में गुमा रहा था उनिया को पता चले कि मेरा राजिस्तान ऐसा आधर निया सभावती जी हमने एक बहुत बड़ा कारकम दिया जिसकी विश्व में एक मोडिल के रूप में चलता हो रही है एस्पिरेशनल डिस्टी एस्पिरेशनल डिस्टी की जो सफलता है न उसमें 80% बहुनी का मेरे राजियों के सहयोग की है राजियों ने जो सहयोग किया उन्होंने एस्पिरेशनल डिस्टी की मेरी फावना को समझा आज उस एस्परिस्टिलर डिस्टिक को आगे बढ़ाने के लिए 80% ताकत राज्यों से मिल रही है डिस्टिक लेवल के अपसरों से मिल रही है और जो राज्य वो राज्य की आउसत में भी आखरी पायदान पर खड़े थे वो आज नेशनल एवरेज के साथ कॉम्पूटिशन करने लगे ये डिस्टिक अभी पीशेडी डिस्टिक माने जाते थे ये सबकर सयोग सो हो रहा है और इसलिए हमारे कारिकमों की रचना ही सबको साथ लेकर के चलने की है और मिल करके देश के भविश्य को बनाने की है अज देश का हर कोना हर परिवा विकास के फ़ल प्राप्त करे है ये हम सब पादाइक वह है और हम उसी जिसा में जाना चाहते है हम हर राज को उसका पूरा हग भी देना चाहते है लिकिन मैं आज एक एहम बुद्वे पर मेरी पीड़ा व्यक्त करना चाहूँगा आदरिने सभापती जी एक राष्ट हमारे लिए सिर्फ जमीन का ठुकड़ा नहीं है हम सब के लिए एक काई ऐसी है जो प्रेणा देने वाली काई है जैसे शरीर होता है शरीर में चैसे अंगांगी भाव होता है अगर पैर में काटा लगे तो पैर ये नहीं कहता है हाथ कभी नहीं सोता है मुझे क्या पैर को काटा लगाए पैर पैर का काम करेगा पल बढ़ में हाथ पैर के पांग पहुंच जाता है काटा निकालता, काटा पैर को लगता है, आँखे नहीं कहती है का आँशू मैं कम भाओ, आँशू आँख से निकलते हैं, हिंदुस्तान के किसी भी कौने में दर्द हो, तो पीडा सब को होनी चाहिए, अगर देश, देश, देश का एक कौना, अगर शरीर का एक अंग, अगर काम नहीं करता है, तो पूरा शरीर अपंग माना जाता है, शरीर जिस प्रकार से, अगर देश का भी कौना, देश का कोई खेत्र, विकात से मंचीत रह जाएगा, तो देश विक्षित नहीं हो सकता है, और इसलिए हमें भारक को एक अंगांगी भाव से देखना होना उसको टुकड़ा में नहीं देख रहा चाहिए, जिस प्रकार जी इंदर भाशा है बोली जा रही है, देश को तोड़ने के लिए राजरीतिक स्वात के लिए नए नेरेटिव गड़े जा रहे है, एक पुरी सरकार मादार में उतर करके इंदर भाशा गड़ रही है, इससे पुरा देश के हैं, जब एक जारखन का बच्चे में पुक्तिवां देखते हैं, और देश हजारो करोर रुपया, हजारो लाखो रुपया खर्च करके उसको अच्छे कोचिंग के लिए दुनीया के किसे देश में बेचता है, तो हम यह सोचेंगे, यह खर्चा जारखन के लिए हो रहा है कॉँअ वैक्सिन तोने में बनी थी इसनले हक उनका है देश को नहीं मिल सकती कैसा सोच सकते के चाहएं के बैक्सिं उस शहर में बनी थी इसनले देश के और भागों को इसका निभी लेगा ये सोचेंगे क्या क्या सोच बनेंगे ये और एक राष्टिय दल के अंदर से ऐसे विचाना है ये बहुत बहुत दुखत की बाद है क्या अगर हिमाला एक हें कि आज बोलना सूरू कर दे कि नदिय मेरे हाथ से बहती है मैं तुमें पानी का अदिकार मेरा है देश का क्या होगा देश कहा जाकर के रुकागा अगर जिन राज्य बे कोईला है वो कह दे कोईला नहीं मिलेगा यह हमारी संपती है जाओ तुम अंदेरे में गुजारा करो देश कैसे चलेगा आदर्णिय सभाबती जी आक्सिजन कोविड के समय अगर उस समय पूरत्टी लोग कह करके बैठ जाते है अक्सिजन कब लहीं दे सकते है हमारे लोगों के जिरूस है देश को कुछ नहीं मिलेगा क्या होता देश का उन्होंने संकर जेल करके भी देश को अक्सिजन पहुचाया देश के अंदर ये भाव तोड़ने का क्या प्रयास हो रहा है कि इस प्रगास है देश को हमारा टेक्ष हमारे मनी किस बाशा में बोला जा रहा है ये देश के देश के भुश्य के लिए नया खत्रा प्रदा करने महीं है देश को तोड़ने के लिए नय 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 नरेटिव खोजना बंद कर दीजिए देश को आगे बढ़ना है देश को एक साथ लेकर के चलने का प्रयात किजिए अधरिये सभापती जी किसले दस वर्ष नीथ यो निर्माण के आधनिया सभापती जी आधनिया सभापती जी नद में बढ़ने कर दो आधनिया सभापती जी नीतियो निर्माण ये नए भारत की नई दिशा दिखाने के लिए जो दिशा हमें पकड़ी है जो निर्बान कारिय हमने लिए है बीत एक दसक में हमारा पूरा फोकस बेसिक स्विजाएं जुरूर मिले उस पर हमारा ध्यान केंदिर रहा है भादने सभवती जी हर परिवार का जीमन स्तर उपर उठे उसकी जीवन में इज अब लिविंग बढ़े अब समय की मांग है उसकी क्वालिटी ओफ लाइफ में हम कैसे सुधार लाए हम आने वाले दिनों में हमारी पूरी शक्ति पुरा सामरत इज अब लिविंग से एक कदा आगे बढ़ करके क्वालिटी ओफ लाइफ की तरफ हम बढ़ाना चाहते हैं हम उसके लिए जाएंगे आदरने सभवती जी आने वाले पांच बर्ष नियू मिडल्स का लास जो गरीबी से निकल करके बहार आए है इसे नियू मिडल्स को नहीं उच्छाई और ससक्ता वाला लिख लिए हम अने एक विद्वार करके कमचाने के लिए पुरा प्यास कर लिए और इसलिए हमने सामाजिक ज्ञाएगा जो मोधी कवच दिया है ने उस मोधी कवच को और मजूद करने और ताकत देने वाले आजकल जब हम कहते हैं कि पचीश करोड लोग गरीबी से बाहर आए तो कि ऐसा कुतर कर दिया जाता है कि पचीश करोड बाहर आए तो फिर अस्री करोड को खाना अनाच को देते हो हम जानते है कोई बीमार वेक्ति हॉस्पिटल से बाहर आ जाए तो भी डॉक्टर कहता है कुछ दिन इसको ऐसे ऐसे समालिए खाने में परेजी रखी ठिक ना करिए फ़ला ना करिए क्यों कहीं दुबारा बहाँ मुसीबत में आ जाए जो गरीबी से बाहर निकला है उसको जादा समालना चाहिए ताकि कोई ऐसा संकता करके फिर से गरीबी के तरफ लपकने जाए और इसलिए उसको मजबूती देने का समय देना चाहिए यह समय हमने गरीब को मजबूता के वो फिर से वो नियो मिलक राच फिर से वापिस उस गर्थ में डूबना जाए हम पांच लाख रुपे आईश्बान का देते हैं उसके पेशे एक रादा है परिबार में एक बिमारी आजाए न मद्यमवर का आदमी भी गरीब मने से देर नहीं लगती है और इसलिए गरीबी से बहार भी कलना जितना जरूरी है उतना गलती स से भी गरीबी के तरफ पीशे न चला जाए उसके लिए ध्यान रखने के आवज सकता है और इसलिए हम अनाज देते हैं अनाज देते रहेंगे किसी को पुरा लगे या न लगे 25 करोड गरीबी से बाहर भिकले हैं नियो मिडल क्लास हुए हैं लेकिन मुझे समझ हैं मैं उस जरूरत ज्यादा है और इसलिए इसलिए हमारी योजना जारू रहेंगे हैं आदनी सभापती जी देश जानता हैं आदनी सभापती जी और इसलिए मैंने गारंटी दी है मेरी गारंटी है गरीबों के पांच लाख रुपे तक की गिलाज की सुविदा आगे भी मिलती रहेगी मेरी गारंटी है बोधी की गारंटी है असी परसंट डिसकाउंट से जो दवाईयां मिल रही है जो दवाईयां मिल रही है जिसका लाब मद्यमबर गरीब को मिल रहा है वो मिलता रहेगा आगे लिए सभापती जी मोधी की गारंटी है कि किसानों को जो सम्मान निदी मिल रही है वो सम्मान निदी चालू रहेगी ताकि विकास की यात्रा में वो ताकत के साथ जूर जाए आगे लिए सभापती जी गरीबों को पक्के घर देने का मेरा ब्यान है अगर परिवार बड़ा होता है नया परिवार बनता है पक्के गर देने का मेरा कारकम जारी रहेगा नल से जल योजना मेरा पक्का इरादा है और मेरा पक्की गरंटी है कि नल से जल हम नए सवचाले बनाने की जरूर पड़ीगी मेरा पक्की गरंटी है यह काम सारे तेजी से चलेंगे क्योंकि विकास का जो रास्ता विकास की जो दिशा हमने पकड़ी है इसको हम किसी भी हालत में जरा भी धीमी नहीं होने देना चाहते हैं हादर निये सवाबती जी हमारी सरकार का तीसरा टम दूर नहीं है कुछ लोग इसे मोदी 3.0 कहते है मोदी 3.0 विक सिख भारत की नीव को मजबूत करने के लिए पूरी शक्ति लगा दे आदर निये सवाबती जी अगले 5 साल में भारत में डॉक्टरी की संख्या पहले के कुन्ना में अनेक गुना बढ़ी मेडिकल कॉलेजों की संख्या बढ़ेगी इस देश में इलाज बहुत सस्ता और सुलब हो जाएगा आदर निये सवाबती जी अगले 5 साल में हर गरीब के घर में नल से जल का कनेक्शन होगा आदर निये सवाबती जी आने वाले 5 साल में उन गरीब को पी एम आवास जो देने हैं एक भी बंचीत नहीं रहें इसका पका ख्याल रखा जाएगा अगले 5 साल देश में पाइप से गैस के कनेक्शन पूरे देश में नेट्वर्क बनाने का पर पूरे प्रयास में आजाएगा सवाबती जी आने वाले 5 साल हमारी युवास शक्ती का दम पूरी दुनिया देखेगी आप देखना आदन ये सवाबती जी हमारे युवास स्टार्ट अप्स युवाओं के युनिकॉन इसकी संख्या लाखों में होने वाली है और इतना इने टी एक टू टी एक ट्री सिटी नएने स्टार्ट अप से उसकी एक नई पहचान के साथ उबरने वाला है ये मैं 5 साल का चित्र मेरे सामने देख रहा हूँ आदानिय सभाब अदी जी रीशर्ट फंडिंग उसकी वृद्धी का प्रभाव आप देखां पिछले साथ दसक में जीतने पेटेंट नहीं हुए है उतने रिकर्ड पेटेंट फाइल होने का दिन आने वाले 5 साल में में देख रहा हूँ यढए हूह थक्राइश प्रेश जल्वार अप देख रहा हुए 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 एगize उयेंग हुए Stephen Napad 크게 पिनी dramräge हुए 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 IS commerοι Nursing